नमस्कार, डेली Editorial Analysis से संबंधित इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज देखते हैं कि किस एडिटोरियल पर हम डिस्कस करने वाले हैं। ये रहा आज का एडिटोरियल जिस पर चर्चा होने वाली है और इस एडिटोरियल का शीर्षक है सरप्राइज ऑन अपसाइड। इस एडिटोरियल को लिया गया है दी इंडियन एक्सप्रेस से और यह एडिटोरियल जीएस पेपर थ्री में जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है उसके दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है। एडिटोरियल में यह बात कही गई है कि भारत की अर्थव्यवस्था की दूसरी तिमाही, मतलब यहाँ पर बात हो रही है मौजूदा वित्तीय वर्ष की, और मौजूदा वित्तीय वर्ष है 2023-24, और इस मौजूदा वित्तीय वर्ष की दूसरी तिमाही या दूसरे क्वार्टर की बात हो रही है जो होता है हमारा जुलाई से लेकर सितंबर महीना। और इस तीन महीने में जो जीडीपी का अपना एक डेटा आया है वह डेटा काफी आशाजनक है और काफी सकारात्मक तस्वीर पेश कर रहा है भारत की अर्थव्यवस्था का, जिसमें ग्रोथ रेट बताया गया है 7.6%, मतलब 7.6%। और वहीं अगर हम पहली तिमाही की बात करें या पहले क्वार्टर की बात करें तो इस वित्तीय वर्ष मतलब 2023-24 की पहली तिमाही के दौरान भारत के सकल घरेलू उत्पाद में 7.8% की वृद्धि देखी गई थी। और यह जो वृद्धि दर है वो पिछली तिमाही, बात हो रही है किस वित्तीय वर्ष की, यहाँ पर 2022-23 की पहली तिमाही मतलब क्वार्टर फर्स्ट की बात हो रही है, जहाँ पर वृद्धि दर थी 6.1%, उसकी तुलना में बहुत ही अच्छी वृद्धि दर है। इसमें एक आया सकल घरेलू उत्पाद या जीडीपी की बात आई। तो देखिए, किसी भी देश की घरेलू सीमा क्षेत्र के भीतर उसके समस्त निवासियों के द्वारा उत्पादित अंतिम वस्तु एवं सेवा के मौद्रिक मूल्य को जीडीपी कहते हैं। और यह जो उत्पादन होना चाहिए वह एक वित्तीय वर्ष में होना चाहिए, तो उसी के आधार पर हम जीडीपी की गणना करते हैं। अब हम फिर से देखते हैं इस एडिटोरियल को। अब ये जो ग्रोथ रेट यहाँ पर दिखा अभी हमें कितना दिखा, 7.6%। तो अधिकांश अर्थशास्त्रियों ने इससे पहले जो विकास की दर है उसको 6.5 से 7% के बीच में आंका था। उनकी तो छोड़िए, भारतीय रिजर्व बैंक ने भी अक्टूबर की मौद्रिक नीति समिति की बैठक में अर्थव्यवस्था के वृद्धि दर का जो अनुमान लगाया था वह 6.5% लगाया था। इसका मतलब यहाँ पर है कि सभी जो आकलन या अनुमान थे उससे परे जीडीपी का जो ग्रोथ रेट है वह दूसरे क्वार्टर में वो काफी अच्छा रहा है। लेकिन एडिटोरियल में यह बात कही गई है कि जो मुख्य संख्या है मतलब 7.6% है, उससे अलग हटकर यह भी देखना जरूरी है कि अलग-अलग क्षेत्र में वृद्धि दर कैसा रहा है। तो चलिए हम भी देख लेते हैं कि अलग-अलग क्षेत्र का वृद्धि दर कैसा रहा है। बात करते हैं सबसे पहले किसकी, कृषि क्षेत्र की। तो कृषि क्षेत्र का प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा है, खराब रहा है। पहली तिमाही में विकास दर कितनी थी, 3.5%, और वहां से घटकर दूसरी तिमाही में जो विकास दर है वह रही है कितनी, 1.2%। इसका मतलब यहाँ पर यह है कि कृषि क्षेत्र में प्रदर्शन सही नहीं है।
और यह भी आशा है कि दूसरी छमाही में भी कृषि क्षेत्र का प्रदर्शन अच्छा नहीं रहेगा। तो ये सब मिलकर क्या करेंगे, ये सभी मिलकर ग्रामीण मांग पर असर डालेंगे, मतलब कि ग्रामीण क्षेत्र की ओर से होने वाली मांग में कमी आएगी। और फिर दूसरे को देखें हम तो औद्योगिक क्षेत्र ने काफी बेहतर प्रदर्शन किया है, उसमें भी विनिर्माण क्षेत्र में स्वस्थ वृद्धि हुई है, जिसके कारण दूसरी तिमाही में औद्योगिक क्षेत्र में वृद्धि दर तेरह दशमलव दो प्रतिशत की दर से बढ़ी, जो पहली तिमाही के पांच दशमलव पांच प्रतिशत से काफी ज्यादा है। और विनिर्माण क्षेत्र की अगर प्रगति की दर देखें हम तो इसमें प्रगति या वृद्धि की दर चार दशमलव सात प्रतिशत से बढ़कर दूसरी तिमाही में कितनी हुई, तेरह दशमलव नौ प्रतिशत। तो यहाँ पर जो आंकड़े आपको दिख रहे हैं वह केवल उदाहरण के रूप में प्रस्तुत किया जा रहा है। उसके बाद आगे हम देखें तो बिक्री वृद्धि दर धीमी हुई है, ऐसा आंकड़ा कहता है, लेकिन कमोडिटी की कम कीमतों के कारण दूसरी तिमाही में कॉरपोरेट लाभप्रदता में वृद्धि हुई। और जो कंस्ट्रक्शन का काम है, जो निर्माण कार्य है, उसमें भी तेरह दशमलव तीन प्रतिशत की वृद्धि के साथ कंस्ट्रक्शन वर्क ने भी अच्छा काम किया, मतलब इसमें भी वृद्धि हुई है। साथ ही साथ जो आंकड़े जारी किए गए हैं उसमें आठ प्रमुख बुनियादी ढांचा क्षेत्र का सूचकांक जुलाई अक्टूबर के दौरान औसतन दस दशमलव पांच प्रतिशत की दर से बढ़ा है, जो पिछली तिमाही में कितना था, छह दशमलव एक प्रतिशत। इसका मतलब है कि इसमें भी वृद्धि हमें देखने को मिलती है। अभी हमने क्या देखा, हमने देखा आठ प्रमुख बुनियादी ढांचा, तो उससे संबंधित सूचकांक या आठ कोर उद्योगों का सूचकांक जो है वह क्या करता है कि संयुक्त रूप से आठ कोर उद्योगों का या व्यक्तिगत रूप से इन आठ कोर उद्योगों के प्रदर्शन का आकलन करता है। और इस आईसीआई मतलब यहां पर है आठ कोर उद्योगों के सूचकांक में इन उद्योगों का जो भारांक होता है वह देखिए कितना होता है। सबसे ज्यादा जो भार होता है वह रिफाइनरी उत्पाद होता है, फिर बिजली, फिर स्टील, फिर कोयला, फिर कच्चा तेल, प्राकृतिक गैस, उसके बाद सीमेंट और सबसे कम भार होता है उर्वरक का। और यही वो आठ कोर उद्योग हैं। और इन आठ कोर उद्योगों का इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन या औद्योगिक उत्पाद सूचकांक में जितने भी मद शामिल होते हैं उनमें इन आठ कोर उद्योगों का जो भारांक है वो कितना होता है, वो होता है चालीस दशमलव दो सात प्रतिशत। तो ये अलग से कुछ तथ्य हैं, इन तथ्यों को भी दिमाग में हमें रखने की जरूरत है। लेकिन कुल मिलाकर हम यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि आठ प्रमुख बुनियादी ढांचा क्षेत्र का भी प्रदर्शन काफी सकारात्मक है। हाँ, अगर हम सेवा क्षेत्र की बात करें तो सेवा क्षेत्र का जो प्रदर्शन है, जो वृद्धि दर है, वह काफी हमें धीमी दिखती है। व्यापार, होटल, परिवहन, संचार और वित्तीय, रियल एस्टेट, पेशेवर सेवा क्षेत्र का प्रदर्शन सुस्त है। और दूसरी तिमाही में इसमें पाँच दशमलव आठ प्रतिशत की वृद्धि हुई है, जो पहली तिमाही के दस दशमलव तीन प्रतिशत से काफी कम है। वहीं दूसरी ओर हम अगर देखें इन्वेस्टमेंट एक्टिविटीज की, तो इन्वेस्टमेंट एक्टिविटीज तो सही है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, और दूसरी तिमाही में उसमें ग्यारह प्रतिशत की वृद्धि हुई। साथ ही साथ दूसरी तिमाही में सरकारी खर्च में भी मजबूती बनी हुई है। और इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च के मुताबिक केंद्र सरकार और छब्बीस राज्य सरकारों का संयुक्त पूंजीगत व्यय दूसरी तिमाही में छब्बीस दशमलव सात फीसदी बढ़ा है। इसका मतलब यहाँ पर यह है कि कैपिटल इन्वेस्टमेंट, जैसे कि मान लें इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्च करना हो, तो इन सारे जगहों पर केंद्र सरकार और छब्बीस राज्य सरकारों ने पहले की तुलना में अपने खर्चे में वृद्धि की है और यह छब्बीस दशमलव सात प्रतिशत है। अगर समग्र आर्थिक वृद्धि दर की बात करें तो उसकी गति धीमी होने की उम्मीद है, जिसका कारण इस एडिटोरियल में यह बताया गया। पहला कि कृषि में निम्न प्रदर्शन की संभावना है, क्योंकि बारिश जिस तरीके से हुई है उससे कृषि में अच्छे प्रदर्शन की संभावना नहीं है। दूसरा, कड़ी वित्तीय स्थितियां होंगी। पहला, जब ब्याज की दरें उच्च हो, इससे यह होता है कि जब ब्याज की दर बढ़ जाती है तो ऋण तक लोगों की पहुंच क्या हो जाती है, वो काफी सीमित हो जाती है, क्योंकि ऋण हो जाती है महंगी। और जब ऋण तक लोगों की पहुंच काफी सीमित हो जाती है तो इससे कंजम्पशन मतलब खपत और इन्वेस्टमेंट दोनों कम हो सकता है। उसके अलावा सख्त मौद्रिक नीति भी कड़ी वित्तीय स्थितियां में आते हैं। इसके अंतर्गत केंद्रीय बैंक, मतलब अगर हम उदाहरण के रूप में देखें कौन हो सकता है तो वह है आरबीआई। तो केंद्रीय बैंक पॉलिसी रेट को बढ़ा सकते हैं या पॉलिसी रेट को बढ़ाना वो सख्त मौद्रिक नीति कहलाती है और यह कड़ी वित्तीय स्थिति होती है। और पॉलिसी रेट का मतलब यहाँ पर किसकी बात होगी, वह होगी रेपो रेट की, मतलब रीपर्चेजिंग ऑप्शन रेट की बात हो गई। और जब आम चुनाव नजदीक आ रहे हैं तो सरकार भी यह चाह रही है कि उसका जो घाटा है वह घाटा संतुलित रहे, ताकि ऑन पेपर या पेपर पर उसको दिखाना अच्छा लगे। तो इसके लिए सरकार भी क्या करेगी, वह अपने खर्च को थोड़ा सा कम कर देगी, ताकि जो हमारे राजकोषीय घाटे हैं, प्राथमिक घाटे हैं, वो सम्मानित स्थान पर दिखें या सम्मानित रूप में दिखें। और आरबीआई ने भी पहले के अनुमान में ही यह बता दिया है कि तीसरी और चौथी तिमाही में आर्थिक गति धीमी होगी। आरबीआई के द्वारा इशारा पहले ही कर दिया गया है। इस प्रकार आज के एडिटोरियल में हमने यह देखा कि ओवरऑल अगर हम 2023-24 वित्तीय वर्ष की बात करें तो पहले क्वार्टर का प्रदर्शन अच्छा है, पहले क्वार्टर की तुलना में दूसरे क्वार्टर का भी प्रदर्शन अच्छा है, लेकिन जो अंतिम के छह माह हैं उसमें जो दो क्वार्टर है उसमें आर्थिक वृद्धि की दर वह धीमी हो सकती है। इसलिए सरकार के द्वारा और आरबीआई के द्वारा ऐसी नीति बनाई जानी चाहिए जिसमें कि वृद्धि दर में भले ही गिरावट हो तुलनात्मक रूप से, लेकिन समग्र रूप में जो वृद्धि दर है उसमें सकारात्मकता हमें दिखनी चाहिए। इसके साथ इस एडिटोरियल को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.